नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Yojana online for you पर। एक बार फिर से आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। pension भोगियों के लिए सरकार की तरफ से जबरदस्त खुशखबरी जारी कर दी है। दोस्तों, आपको बता दें कि pension में नए नियम लागू किए गए हैं, जिसके अंतर्गत अब बिना आवेदन किए ही लाभार्थियों को pension दी जाएगी। जी हां दोस्तों, आपने सही सुना है। अब से समाज कल्याण विभाग की तरफ से बिना आवेदन किए ही pension दी जाएगी। हालांकि इसमें कुछ नियम निर्धारित किए गए हैं, जिसके बारे में हम आपको बताएंगे कि आपको बिना आवेदन किए ही कैसे सरकार pension देगी। तमाम जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। कौन-कौन व्यक्ति बिना आवेदन किए ही pension का लाभ ले सकते हैं, उसके बारे में भी आपको जानकारी दी जाएगी। बस आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कृपया इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए दोस्तों, pension भोगियों के लिए समाज कल्याण विभाग की तरफ से कई बड़ी योजनाएं शुरू की गई है और उनमें एक योजना है pension योजना, जिसमें अब सब लाभार्थियों को हाल ही में जबरदस्त खुशखबरी दी है, जिसमें दोस्तों अब बिना आवेदन किए ही लाभार्थियों को pension दी जाएगी। हालांकि दोस्तों इसमें कई नियम निर्धारित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत लाभार्थियों को pension मिलने वाली है और किन pension लाभार्थियों को बिना आवेदन किए ही pension दी जाएगी, उसके बारे में भी समाज कल्याण विभाग की तरफ से जानकारी दे दी गई है। यानी कि अब से pension भोगियों को किसी भी कार्यालय या फिर दफ्तर के चक्कर काटने की जरूरत नहीं होगी। अब उन्हें बुढ़ापा pension लगवाने के लिए समाज कल्याण विभाग की तरफ से दोस्तों pension बिना आवेदन के ही दी जाएगी। ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स के आधार पर अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा किस प्रकार से आपको pension मिलने वाली है। ये दोस्तों ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स के आधार पर एसडी ऑफिस की तरफ से जिला समाज कल्याण विभाग में सर्वे लिस्ट आ रही है, जिसमें विभाग की टीम लाभार्थियों के घर जाकर उनके डॉक्यूमेंट्स और फोटो विभाग से संबंधित पोर्टल पर अपलोड करने के बाद आगामी महीने से pension दी जा रही है। दोस्तों इसके बारे में तमाम जानकारी हम आपको देंगे। यहाँ पर बताया गया है कि जो भी pension लाभार्थी हैं, अब क्या होगा कि जो विभाग की टीम होगी अब लाभार्थियों के घर जाकर उनका दोस्तों डॉक्यूमेंट्स जो भी होगा वेरीफाई करेगी, उनके डॉक्यूमेंट्स लेगी और जो फोटो है वह फोटो लेकर जो संबंधित अप, पोर्टल है उस पर अपलोड कर दिए जाएंगे और उसके बाद आने वाले महीने में उनकी pension शुरू हो जाएगी। अब यह pension किन किन pension लाभार्थियों को मिलने वाली है, यानी कि बिना आवेदन के ही कौन pension लाभार्थी यह pension ले सकते हैं, चलिए उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों, इस पोर्टल पर विभाग की तरफ से ऑटोमेटिक जिले की अगर बात करें तो बुढ़ापे में जो बुढ़ापा pension है उसकी संख्या यहाँ पर तीन हज़ार पाँच सौ तीन ऐसी ऐसे लाभार्थी हैं जिनकी pension अब तक बनाई जा चुकी हैं। बिना आवेदन के ही उनकी pension को अब सरकार जारी करेगी। वहीं आपको बता दें कि लोगों ने विभाग की इस प्रक्रिया को बेहतर बताया है, यानी कि जो बूढ़े व्यक्ति हैं उन्होंने कहा है कि यह pension जो सरकार की तरफ से दी जा रही है बिना आवेदन किए ही जो प्रक्रिया शुरू की गई है वह बहुत ही बेहतर है। अब बुजुर्गों को कहीं पर भी जाने की आवश्यकता नहीं है और परेशान भी नहीं होना पड़ता है। विभाग में भी इसकी भीड़ कम हुई है, लोगों का विश्वास बढ़ गया है। और दोस्तों यहाँ पर जिला समाज कल्याण विभाग बुजुर्गों की सुविधाओं का ध्यान रखते हुए समय रहते pension जारी कर रही है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि जिला समाज कल्याण विभाग के मुख्य जो अधिकारी हैं सत्यवान डिलोड ने बताया है कि फैमिली आईडी में लोगों की तमाम जानकारी होती है और जिसके आधार पर ही क्लियर हो जाता है कि फैमिली आईडी में किस सदस्य की कितनी उम्र है। देखिए, अगर आपके पास फैमिली आईडी नहीं है तो आप अपनी फैमिली आईडी बनवा लें, क्योंकि इसके बिना आप बिना आवेदन किए pension नहीं ले सकते हैं। ये फैमिली आईडी में तमाम जानकारी होती है जिसमें तमाम जानकारी मिल पाती है कि व्यक्ति की उम्र क्या है, किस pension लाभार्थी को pension देनी चाहिए, कौन पात्र है कौन अपात्र है, तमाम जानकारी मिल जाती है। और दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि जिन लोगों की उम्र 60 साल हो जाती है उनकी लिस्ट हमारे पास आ जाती है। इनके जो मुख्य यहाँ पर अधिकारी हैं उनके द्वारा कहा गया है कि फैमिली आईडी के अनुसार 60 साल की उम्र तक pension दी जाती है और जितनी भी फैमिली आईडी में उम्र होती है उतनी ही उम्र के अनुसार फैसला लिया जाता है। दोस्तों बताया गया है कि उस लिस्ट के मुताबिक वह लाभार्थी एड्रेस पर पहुंचते हैं। इनके जो भी फैमिली आईडी में एड्रेस होता है उस एड्रेस पर टीम पहुंचती है और वहां पर उनका जो भी सत्यापन होता है, जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वह लिए जाते हैं, फ़ोटो लिया जाता है, वह फ़ोटो पोर्टल पर अपलोड किया जाता है और उनकी जो pension है वह फिर आना प्रारंभ हो जाती है। फ़ोटो के बैकग्राउंड से ही क्लियर हो जाता है कि टीम फील्ड में गई है या फिर नहीं।
इसे किसी भी प्रकार की गड़बड़ नहीं होती है। और दोस्तों यहाँ पर जो ये सुविधाएं हैं यह दिव्यांगों को भी दी जा रही है, यानी कि यहाँ पर जो बुजुर्ग pension धारक हैं, बुजुर्ग व्यक्ति हैं जिनकी उम्र 60 साल हो चुकी है, उनको यह लाभ दिया जा रहा है, यह सुविधा दी जा रही है। और जो भी दिव्यांग व्यक्ति है, दिव्यांगों को भी यह सुविधा दी जा रही है। अब यह सुविधा दोस्तों वही ले सकते हैं जो हरियाणा के निवासी हैं, जो हरियाणा में रहते हैं, जिन्होंने फैमिली आईडी बनवाई हुई है, वही इसका लाभ ले सकते हैं, बिना आवेदन के ही pension ले सकते हैं। यानी कि यहाँ पर अधिकारी घर पर आएंगे, तमाम जानकारी लेंगे, फोटोज लेंगे और वह अपलोड किया जाएगा पोर्टल पर। उसके उपरांत दोस्तों pension आना प्रारंभ हो जाएगी। तो यह प्रक्रिया हो जाने के बाद लाभार्थी को pension मिलना शुरू हो जाती है। यह केवल हरियाणा राज्य के लिए ही शुरू की गई है। हरियाणा राज्य के अधिकारियों द्वारा यह सुविधा शुरू की गई है। अगर आपको कोई दूसरा राज्य है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर अपने राज्य का नाम बता सकते हैं, ताकि हम आपके राज्य की जानकारी भी आप तक पहुंचा सकें। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल करिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको जो भी जानकारी दी जाएगी वह सही समय पर सही जानकारी दी जाएगी। जो भी राज्य सरकार की तरफ से, केंद्र सरकार की तरफ से या फिर मीडिया रिपोर्ट की तरफ से हमें जानकारी मिल पाती है वह आप तक सही समय पर पहुंचाई जाती है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।